Hello everyone, good morning, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सुबह अभी बहुत ठंडी हो रहा है, मेरा रोंगटे खड़े हो रहे हैं देखिए। तो बस अभी मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ और धूप थोड़ा सा आने लगा है, थोड़ी देर यहाँ बैठ लेती हूँ। थोड़ी देर बैठने के बाद फिर थोड़ा सा जो भी काम है फिर मैं वो कर लूँगी। धूप बहुत हो रहा है, सुबह पानी दे दी हूँ तो वही बस वीडियो फिर देखिए अभी का वीडियो। तो अभी यहाँ पे हम लोग का सुबह का टाइम हो रहा था तो सप्लाई पानी आ गया था, तो वही मैं यहाँ पे अभी पानी सब जो पौधे वगैरह है ना, हम लोग के बैंगन ये सब यहाँ पे लगाया गया है, तो उसी पे पानी दे रही थी क्योंकि मम्मी तो नहीं है, मम्मी सुबह सुबह चली गई हैं कपास तोड़ने। पूरा बिल्कुल सुबह थोड़ा सा भी जैसे कि साढ़े पाँच के आसपास ही हुआ था, थोड़ा थोड़ा अंधेरा था और तभी गई हैं क्योंकि ओस गिरता है ना इस टाइम पे, इसीलिए बोलते हैं कि ओस जब गिरता है ना तो तभी कपास तोड़ लेना चाहिए बोल के, क्योंकि वज़न थोड़ा सा ज़्यादा उससे आता है। तो इसीलिए मम्मी सुबह सुबह गई थी, लेकिन हम लोग उस तरह नहीं तोड़ते हैं। बस आज ही सुबह सुबह मम्मी गई हैं और नहीं तो हम लोग नहीं तोड़ते हैं। और हम लोग का ये जो बैंगन है ना, ये हम लोग की बैल खा गई थी, थोड़ा सा पत्ता वगैरह कुछ भी नहीं था, लेकिन ये तो हो जाएगा। मिर्च जो है वो उसका पत्ता जल्दी से नहीं निकलता है, बैंगन का फिर से निकल जाता है। मम्मी बहुत डांटी थी मुझे, तुम ध्यान नहीं रखती हो ऐसे ऐसे करके, लेकिन पता नहीं हम लोग की, हम ही लोग की बैल ही खा गई थी उसको, तो इसी वजह से मैं चुप हो गई। और यहाँ पे जितने भी मुर्गियाँ हैं ना, उन सभी को मैं अभी सुबह खोल दी हूँ।
तो बस अभी जा रही हूँ खाना बनाने। अभी साढ़े आठ हो रहा है, नौ बजने वाला है, चार मिनट बाकी है। और अब मैं जा रही हूँ खाना बनाने। खाना मतलब कि सुबह तो कुछ भी नाश्ता बनाते हैं, लेकिन नहीं बना पाऊँगी अभी। सीधा खाना बनाऊँगी, चावल पानी चढ़ा दूँगी। और लौकी एक कट करने के लिए भैया को बोले हैं कि बोल देना कट करेंगे करके, तो मैं उनको बोल दूँगी जब आएँगे तो वो। तो अभी फिर चलते हैं खाना बनाने। और साग है, कल लिए थे साग, कल भी बनाए थे, परसों भी बनाए थे, उसके पिछले दिन भी बनाए थे, लेकिन ना बोरिंग लग रहा है रोज़ रोज़ साग खा के। तो अभी भी है साग रखा हुआ है, देखते हैं बनाना है तो बनाएंगे, नहीं तो मुझे मन नहीं करेगा तो कुछ भी बना के खा लूँगी। घर पे अगर साग बनता है तो ऐसा नहीं है कि अकेले मतलब रोज़ रोज़ ही खाना रहे, ऐसा नहीं है। अगर मन नहीं कर रहा है साग खाने का तो आप दूसरा कुछ भी खा सकते हो बना के, इतना तो छूट है घर पे। तो बस अभी चलती हूँ।
और ये रहे मेरे कपड़े, ये दुपट्टा कैसे यहाँ पे गिर गया।
यहाँ पे देखिए, ये हॉस्टल का है, ये वाला जो है, ये वाला हॉस्टल में पहनती थी पहले, लेकिन अब तो घर पे हूँ तो सुबह अभी ठंडी होने लगा है ना तो ये वाला पहन लेती हूँ। झाड़ू भी मैंने ये वाला कमरा नहीं लगाया है, उधर साइड का बस लगाई हूँ। पानी मैंने चढ़ा दिया है और जा रही हूँ अभी jeny के पास। दरवाज़ा बंद कर देती हूँ, नहीं तो फिर डांट पड़ेगी मम्मी आएँगी तो।
कितना
पछाडि कबाड दियाइछि ए jeny. देखिए, जब सुबह से ना ये मुझे देखी नहीं रहती है किसी को भी मेरी मम्मी को भी या भैया को भी, किसी को भी देखी नहीं होती और फर्स्ट टाइम देखती है ना सुबह जिस दिन भी, जैसे कि सुबह से देखी नहीं है और फाइन पूरा हठात से देख ली तो फिर ना पूरा खुश हो जाती है। और अभी ये कुरकुरे खा रही है क्योंकि अभी कुरकुरे खा के उसका हाथ पूरा डस्ट हो गया है और ये इसको कुरकुरे अभी मांगेंगे ना ये जो तो ये देगी भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं देती है, पीछे हाथ कर लेती है, उसको मांगते हैं तो नहीं देती है वो। हाँ हाँ लेकिन खिलाने के लिए बोलेंगे ना तो वो खिला देती है, मना नहीं करती है। अगर मुँह पे खिलाने के लिए बोलेंगे तो वो खिला देती है और मांगेंगे ना तो नहीं देती है, पीछे हाथ कर लेती है वो। और उसके बाद अभी यहाँ पे देखिए, मैं मतलब सुबह ही बताई थी आप सभी को कि लौकी और साग बनाऊंगी ऐसे करके, वही दोनों ही था। तो ना पापा को कहीं जाना था बाहर तो इसीलिए ना लौकी मम्मी बोली थी बनाने के लिए तो साग भी था तो मैं सोची कि साग पहले बना देती हूँ, पापा खा के फिर चले जाएँगे। लौकी थोड़ा सा टाइम भी लगता है ना पकने के लिए तो इसीलिए मैंने पहले साग बना दिया था और फिर उसके बाद लौकी और थोड़ा सा दाल मिला के ही बनाई थी। तो वही बस बना के फिर ये सारा इधर उधर करके मैं फेंकी थी ना यहाँ पे, एक मतलब चटाई भी यहाँ पे नहीं रखी थी तो इसीलिए बस यहाँ पे झाड़ू करके साफ़ कर दी हूँ। और उसके बाद यहाँ पे सोफ़े का जो कवर इधर उधर हुआ होगा, आप सभी को दिख रहा होगा। अभी कोई भी आता है टीवी देखने, बच्चे भी आते हैं ना, पैर इधर उधर फैला के बैठ देते हैं तो इसीलिए थोड़ा सा सरक भी जाता है, कोई भी बैठता है। ऐसा नहीं है कि मतलब चुपचाप बैठते हैं, ये पूरा तांडव की तरह इधर उधर पैर करते हैं, तभी जाके ये जो सोफ़ा का कवर है ना, ये पूरा सरक जाता है नीचे। नहीं तो जब भी मैं सुबह तो झाड़ू लगाई थी तो पूरा अच्छे से साफ़ करके झाड़ के पूरा अच्छे से लगा दी थी। तो बस उसके बाद अभी मैं यहाँ पे देखिए इवनिंग का टाइम हो रहा था और अभी मैं आज आप सभी से कोई रेसिपी शेयर नहीं की हूँ। तो रेसिपी शेयर करने के लिए ही मैं सोच रही थी कि ये सोयाबीन का जो बड़ी बोलते हैं हम लोग इसको, ये सोयाबीन था। जैसे कि भैया लोग कल आए थे ना रायपुर से कल नहीं, परसों तो चले गए, परसों हाँ परसों चले गए। तो उसी दिन उनके लिए ही ये बनाऊँगी ऐसे सोच रही थी। और भिगो के रख दी थी तो फिर मम्मी बोले कि नहीं, यही नहीं बन, ये नहीं बनाना है, कुछ और बनाएँगे ऐसे करके। तो फिर ना भिगो के रख दी थी तो मैं सोची कि मम्मी सोची कि ख़राब होगा कि नहीं, मुझे नहीं पता, कभी इसको भिगो के फ्रिज में नहीं रखी हूँ, रख देते हैं, देखते हैं कैसा होगा ऐसे करके। तो रख दिए थे तो ये ख़राब हो गया था। ख़राब मतलब स्मेल तो नहीं कर रहा था, लेकिन जैसे कि थोड़ा सा चिप, चिपा टाइप पानी निकलता है ना, उसी तरह निकल रहा था। तो उसको मैं थोड़ा सा हम लोग की जो मुर्गियाँ हैं उसको दे दी थी और फिर हम लोग की बैल के लिए जो माड़ रखते हैं उसी पे डाल दी थी। और बस उसके बाद यहाँ पे देखिए अभी मुझे सब्ज़ी बनाना है तो इसलिए यहाँ पे टमाटर कट कर रही हूँ। सब्ज़ी तो मैंने चढ़ा दिया है। सब्ज़ी मतलब कि कद्दू का जो पत्ता होता है ना वही और उसका जो छोटा छोटा कद्दू है, थोड़ा सा फल जैसे स्टार्टिंग होता है वही वाला मम्मी मिला के ही इसको बनाई है। सब्ज़ी अगर बोलेंगे ना आलू भी भून लेते या कुछ भी ऐसे बना के खा लेते, लेकिन मम्मी यही लेके आई थी और यही हम लोग खाए थे। ऐसा नहीं है, रात को साग नहीं खाते हैं बोलते हैं, सुने हैं बस, लेकिन हम लोग तो खा लेते हैं। अगर सब्ज़ी नहीं होगा तो क्या बनाएँगे, है ना? सब्ज़ी तो है लेकिन कोई ये नहीं खाता है, कोई वो नहीं खाता है घर पे, तो बस वही थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है और कुछ भी नहीं। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल के फिर हरी मिर्च डाली थी, क्योंकि सूखी वाली मिर्च तो नहीं है तो इसीलिए। और पास में चाउमीन रखा गया है, आप सभी को दिख रहा होगा, पापा लेके आए थे वो। तो बस वही थोड़ा सा ये सब ख़त्म करने के बाद वही खा लूँगी। और यहाँ पे ये पक चुका था तो मैंने टमाटर डाल दिया है और फिर थोड़ा सा इसको ढक दूँगी टमाटर को, इसी तरह ढक दूँगी सब्ज़ी साग में और फिर पकने के लिए छोड़ दूँगी। और ये साग ना अगर सिंगल बनाओ ना तो बहुत टेस्टी लगता है। और हर सब्ज़ी या साग कुछ भी मैं बनाती हूँ तो बोलती हूँ कि हाँ टेस्टी लगता है ऐसे, मैं झूठ नहीं बोलती हूँ। जो टेस्टी लगता है वो मैं बताती हूँ, जो सही नहीं लगता है वो भी बता देती हूँ। तो बस यहाँ पे टमाटर पक चुका है और इसको बस अच्छे से मिला लूँगी। और नमक भी मैंने आज स्वाद के अनुसार ही डाला था, क्योंकि सुबह लौकी जब बनाई थी ना थोड़ा सा नमक ज़्यादा हो गया था। तो यहाँ पे देखिए सब्ज़ी जो साग है वो मेरी बन चुकी है और अभी रात के लिए ये हो जाएगा। हो जाएगा मतलब कि चार लोग तो हैं घर पे, ज़्यादा कोई भी नहीं है, तो चार लोग के लिए तो हो ही जाएगा। और हो भी जाके ना थोड़ा सा बच भी जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा है और रात को कोई इतना ज़्यादा भी सब्ज़ी नहीं खाता है, दाल भी है।
तो बस इसीलिए। और बस आज का ब्लॉग मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। और देखिएगा अभी ना मैंने चाउमीन भी खा लिया था जब तक टमाटर पकने लग जाएगा तब तक। तो मैं दिखाऊँगी। <laughs> यहाँ पे मैं दिखा रही थी, देखिएगा अभी। वो चाउमीन भी फिनिश कर ली थी मैं, जब तक मतलब टमाटर पक चुका होगा तभी तक चाउमीन भी फिनिश हो गया था। और बस आज का ब्लॉग यहीं पे एंड कर रही हूँ, फिर मिलेंगे कल और एक ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you, thanks for watching.